जो सिपाही की टोपी देख करके, चौकीदार का हाथ में लाठी देख करके जो लोग भाग जाते थे, वो सीधे कलेक्टर के चैम्बर में जाके दाखिला देने लगे और अपनी बात कहने लगे। भारतीय जनता पार्टी जानती है कि आदरणीय लालू प्रसाद जी जिस जगह से खड़े हो जाते हैं वहां से भाजपा कमजोर होना शुरू हो जाता है। सुशील कुमार मोदी जाकर पूछ के तो आइए, तो ट्वीट काहे किए थे आप भाई?
सिन्हा
ये बच्चे नहीं पूछे आप उनसे?
जो फोटो वायरल हो रहा है।
हाँ पूछे नहीं, ट्वीट किए थे। ट्वीट पर दिखावे क्या?
नमस्ते, नाम मेरा आदित्य है और आप thepanchayat देख रहे हैं। इस वक्त हम मौजूद हैं राजद, राजद के प्रदेश पर, आ, मुख्य प्रवक्ता शक्ति सिंह यादव के साथ, जिनसे हम बातचीत करेंगे। सर, पटना में चारों तरफ बैनर लगा हुआ है साहेब के स्वागत में। साहेब पटना आ चुके हैं और कुछ ही पल में पहुंच जाएंगे यहाँ पे।
आदरणीय लालू प्रसाद जी जो हम लोग के नेता ही नहीं हैं, अभिभावक ही सिर्फ नहीं हैं, बल्कि देश के सामाजिक न्याय और धर्मनिरपेक्षता के ध्वज के सबसे बड़े रक्षक हैं। वो चिकित्सा के बाद पटना आ रहे हैं। सब लोगों ने उस समय जिसमें उनके किडनी ट्रांसप्लांट हो रहा था, सब लोगों ने दुआ मांगी थी उनकी सलामती की, दीर्घायु होने की। इतना प्यार और इतना स्नेह बिरले नेता होता है देश के अंदर में जिनको प्राप्त होता है। आदरणीय लालू प्रसाद जी ने सामाजिक उन्नयन को ध्यान में रख करके जो शिक्षा, चिकित्सा, रोजी रोजगार से जो वंचित थे, अंतिम पंक्तियों में थे, जिनको आवाज़ नहीं थी, जो कर्तव्यों का जिनको बोध न के बराबर था, उनके अंदर चेतना जगाई। जो सिपाही की टोपी देख करके, चौकीदार का हाथ में लाठी देख करके जो लोग भाग जाते थे, वो सीधे कलेक्टर के चैम्बर में जाके दाखिला देने लगे और अपनी बात कहने लगे। इस बड़े परिवर्तन के नायक का नाम आदरणीय लालू प्रसाद जी हैं और वो आज आ रहे हैं पटना। तो स्वाभाविक है कि लोगों के अंदर में उत्साह का संचार है। हर कोई चाहता है आदरणीय लालू प्रसाद जी को देखना, क्योंकि लंबे समय हो गए उनको देखे हुए नज़दीक से, तो लोगों में तो है। भारतीय जनता पार्टी को आप उस नज़रिए से देखिए नहीं, भारतीय जनता पार्टी जानती है कि आदरणीय लालू प्रसाद जी जिस जगह से खड़े हो जाते हैं वहां से भाजपा कमजोर होना शुरू हो जाता है। और देश के अंदर में भारतीय जनता पार्टी अलगाववाद का सहारा ले रही है, नफरत का सहारा ले रही है।
उनके स्वागत में क्या तैयारियां हुई है?
उनके स्वागत में सब लोग आए हैं, इखलाक के साथ मिलेंगे, इखलाक के साथ लोग उनका स्वागत करेंगे। स्वागत की विशेष तैयारी क्या होती है? आपका स्नेह और प्यार से बड़ा कोई स्वागत होता है क्या?
ला-, lalu yadav को बिहार आने के बाद क्या कुछ बदलाव होने वाला है राजनीति में?
हमने शुरू में ही कहा कि आदरणीय लालू प्रसाद जी सामाजिक न्याय और धर्मनिरपेक्षता के ध्वज के सबसे बड़े रक्षक हैं।
तो ऐसे में जो मसाले उनके हाथ में है वो आगे बढ़ेगा।
हम्म। अच्छा, आनंद मोहन पे कई सारी सवालें उठ रही है। ब- ब- विपक्ष का ये कहना है कि आ, भूमिहार जो भाजपा के नेता हैं, सुशील मोदी हो गए हैं, विजय सिन्हा हो गए हैं, सुशील मोदी, विजय सिन्हा,
ये कौन उठा रहा है? अरे सुनिए ना पहले, ये कौन, ये कौन उठा रहा है? सुशील कुमार मोदी जाकर पूछ के तो आइए, तो ट्वीट काहे किए थे आप भाई? ये बच्चे नहीं पूछे आप उनसे?
जो फोटो वायरल हो रहा है।
हाँ पूछे नहीं, ट्वीट किए थे। ट्वीट पर दिखावे क्या? वो ट्वीट किए थे कि आनंद मोहन जी को रिहा किया जाए, वो दोषी नहीं है। लेकिन आनंद मोहन जी की जो रिहाई हुई है वो सुप्रीम कोर्ट के उस निर्णयों का आदर किया गया जिसमें यह कहा गया है कि आम आदमी और खास आदमी के लिए अलग कानून नहीं हो सकता है। तो सीआरपीसी और जेल मैनुअल जब मैच किया तो ऐसे लोग को रिलैक्स मिला जो मियादी कैदी के रूप में सजा उन्होंने काट रखा था। लेकिन कोई रेपिस्ट अगर सजा याफ्ता है, कोई टेररिस्ट अगर सजा याफ्ता है, कोई जो इंटरनल सिक्योरिटी के लिए थ्रेट है वो कोई सजा याफ्ता है, उसको रिलैक्स नहीं मिल सकता है। भारतीय जनता पार्टी में तो बहुत सारे जो सिक्योरिटी के लिए थ्रेट है उनको क्या क्या हो गया पता नहीं है आपको। अरे जो बलात्कारी था उसको ना छोड़ दिया भाजपा जी गुजरात में। तो आप लोग ये सब बतिया पूछना नहीं चाहिए जाकर के।
बीजेपी के एमपी हैं बृजभूषण सिंह, <clears throat> उनके ऊपर यौन शोषण का आ, लगा हुआ आरोप।
पूरे कबड्डी संघ की महिलाओं ने जंतर मंतर पर हम धरना दिया।
जी।
कोई आदमी, कोई नेशनल मीडिया, सारा पहलवान संघ देखिए जाकर के, कुश्ती वाले पहलवान वाले सब लोग जाके वहां बैठे हुए हैं। कोई सुन रहा है? मेन स्ट्रीम के मीडिया को तो लकवा मार गया देश में, वो एक, एक लहू हो गया भाजपा की तरफ।
चलिए फिलहाल इस बातचीत में इतना ही। मेरा नाम आदित्य है, thepanchayat देख रहे थे। बहुत बहुत शुक्रिया।